लबस्कार आप देखरें लाइब वियार निउज आपके साथ मैं हूँ आस्फ सदेखी आने वाले दिनों में इस बात से कोई गुरेज नहीं होगा कि बिहार की राजधानी पटना जो है आंदोलन के लिए जानी जाएगी लगतार जो है आंदोलन होता है अपनी प्रमुख मागों को लेकर के आंदोलन किया जाता है कोई ऐसी मांग नहीं है जो छोटी मोटी मांग है बड़ी मांगे होती है उसको लेकर के आंदोलन किया जाता है सरकार को अपनी आवाज सुनाने की कोशिश की जाती है या अंदुलन के माध्यम से हमारे पीछे जी एनिम की छात्रा है और ये लोग अपना अंदुलन जो कर रही है काफी दिनों से कर रहे है ये 20 दिन हो गया बीते 6 दिनों से भूख हरताल पढ़ है इनका ये कहना है कि जो इनके साथ यहां पर बैठी थी वो अस्पताल में भरती हो चुकी है क्योंकि भूख हरताल है बावजुद इसके सरकार का कोई भी नुमाइंदा जो है इन लोगों की बात सुने नहीं आता है किसी तरह का कोई आश्वाशन नहीं मिलता है हालात ये हो चुका है कि हम ये कह सकते हैं कि बिहार का युबा जो है अब शिक्षा को लेकर के अंदुलन कर रहा है रोजगार को लेकर के अंदुलन कर रहा है अपनी हक की आवाज को लेकर के अंदुलन कर रहा है और इसका नजारा मेरे पीशे साफ आप तौर पर देख सकते हैं आप बताईए आपका नाम क्या हुआ प्रेड़ना जी एनेम स्टूडेंट पीम सेच से प्रेड़ना कहां से हैं? हम तो मुगेर से हैं कब से आप लोगो कांदोलन चल रहा हैं? यहां गरदनी भाग में 20 दिन हो चुका है और आज आठवा दिन है भूखरदाल का लेकिन हम लोग का प्रोटेस्ट जब वो 2 माई से ही स्टार्ट हुआ था तो एक माईने से जादा हो चुका है हम लोग की मांग बस इतनी है कि हमने इंट्रेंस DCEC का एक्जाम कॉलिफाई किया टॉप रैंकर्स को टॉप कॉलेज मिलता है टॉप मेरिट वाले स्टूडेंट होके हम यहां पे अड्मेशन लिये थे पीम्सीच में अफिर आपको बीच सेशन में यह बताया जाता है कि आपको यहां से 40 किलो मिटर दूर राजा पाकर वैशाले शिप्ट करना है वहां आपको सदर अस्पताल में ट्रेनिंग करनी है जो कि सौबेट का अस्पताल है ट्रेनिंग के वह कभी भी एक सदर अस्पताल में नहीं मिल सकती है और सरकार कहती है कि वह हमें दो बसे प्रोवाइड करेगी कुछ ट्रेनिंग के लिए आपको पीम्सीच आना पड़ेगा तो सर 40 किलो मिटर का डिस्टेंस रोज तै करना पांच घंटे का ट्रेनिंग करना पांच घंटे का फिर पढ़ाई करना तो यह पॉसिबल नहीं है कि बच्चा रोज आपका 40 किलो मिटर दूर आएगा जाएगा उससे या तो आपका ट्रेनिंग चूटेगा या तो आपकी पढ़ाई चूटेगी वहां ट्रेनिंग लेना है फिर वापस पटना आना है यह जो तो अगर वह जाती है तो दो दिन रेस्ट करते फिर ड्यूटी जाती है तो रोज इतना हरास्मेंट हो का बस से आने ज़रे में तो यह पॉसिबल नहीं कि बच्चे अच्छे से ट्रेनिंग और पढ़ाई कर सकते ह वहां पर आये दिन वह जो एरिया है एक बीच में आपने फोस्टल बना दिया ठήक है नएा होस्टल है आपने बना दिया 10 किलोमेटर के डिस्टेंस में कुछ नहीं है सिर्फ जंगल है पेर पौदे हैं बाकि कोई भी लोग वहां नहीं रहते हैं उस जगा पर आपने होस्टल बनाया जहां आए दिन लड़कियों को गोली मार दी जाती है पीचे दिन एक न्यूज आया था एक लड़की को टुशन पढ़ा किया रही थी इसको गो सबकुछ देख रहा ना है पीएम सेच प्रशाशन पहले हमारी प्रिंसिपल मैंती कुमारी वी नम है वह उन्होंने तो कोई डिसीजन हम लोग को पताया नहीं कि आपको शिफ्ट भी करना है एक दिन पहले नोटिस निकलता है कि आपको 24 घंडे के अंदर होस्टल खाली करन है साइन डै लगा दिया गया है caudy लडगियों का समान फेग दिया गया ब्रेध को यह कौने टाया सबहएं सब्सक्राइब हैं साइन होश्टल खाली करवाने के लिए लड़कियों को इतना मारा गया क्योंकि PMCH को जो एशिया का नंबर वन हॉस्पिटल बनाना है इसके वज़े से सिर अगर आपका dream project था तो यह आपने sudden तो plan ने किया था अपने dream project के लिए तो आप अपने dream project को fulfill करने के लिए ठीक है बिहार ग़ौण वी थो रहा है हम भी बहुत खुछ हैं इस बात से लेकिन फिर पता नहीं उसका क्या हुआ लेकिन वह बोले कि हमने बहुत कोशिश की हमको जगा नहीं मिला अगर आप कोई लेकिन सरकार अब हमारी बात सुनने को तयार नहीं है वह कुछ भी सुननी रही है हम लोग एक महिने से हमारा पढ़ाई लिखाई बंद हैं हम सरकों पर बैठे हुए हैं अपने पढ़ाई को लेके मांग करें कि सर हमें पढ़ने आप कहते हो बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ बेटियां पढ़ना चाहती है बेटियां पढ़ने के लिए लड़ रही है हमें न अगर आप चाहते हों सफर करें हम करेंगे सफर हम कुछ से प्राइविट होसल लेके रहेंगे बड़ सरकार इस पर भी कुछ अमल नहीं कर रहे है और हमारे प्रोस्पेक्टर्स में यह साफ तोर पे लिखा है कि अगर आपको कभी शिफ्ट भी करना है तो आपको कांसलिंग के पताया जाएगा जाएगा को बिल्क trash हम लोग धा ही सब्सक्राइब कि यक्लाइश साथ हो सब्सक्राइब ले इन हम कुछ भी नहीं हैं हैं मेडिकल सुदंट के लिए आप को जगा मिल जाता है उनको पी-मस्यक्राइश की महीं रखते हो और हम नर्सेश के लिए आप जो हट है आप होसुटल के आप ही कहते हो और उसको आप राजापा कर रहे हो यह तक सङी हमारे है हमारे साथ लिए क्यों कर मैं दर्भंगा रिस्टिक से हूं मैं हम लोग भूख हर ताल पर बैठे हुए कुछ भी नहीं है कई सारी लगकियां बीमार हो चुकी है कई का सलाइन भी हम लोग जिनका खुद से इलाज कर सकते ते उतना कि यह जो सीरियस हो चुकी है गर्दानी बाग अस्पाताल में इलाज के लिए लड़ो क्योंकि दूसरा कोई तुम्हारे हग के लिए लराई के लिए नहीं लड़ेगा अगर तुम्हें कुछ स्टूडेंट है लेकिन छे माई को जो लाठी चार्ज किया गया जिसके वज़े से कई सारे पैने अपना हाथ पीछे की कोई भी नहीं चाहेगा क्या उनकी बच्चों को इस तरह से मारा जाए कि उनका भविस बरबाद हो जाए यहां पे जो सिटी मेडिस्ट्रेट आते हैं वह हम लोग को धमकी देके जाते हैं कि आप जो बैठी है यह इन्लीगल है इन्वालिड है आपने जो फोटो हमारे पास तो सारा वीजूल से कि हम पे डिटेट है कि आप पर एफ आयार कर दिया जाएगा आपका करियर खराब कर देंगे आप छे माई को जो आपके साथ लाटी शार्ज हो आप लोग भूल गई है वो फिर से दोहराया जाएगा हमको धमकिया मिल रही है वो यह देखने नहीं आ रहे कि जो बेटियां है भीहार करने के लिए लेकिन इनको क्या मालूम था कि PMCH से हटा करके इनको दूसरे जगा शिफ्ट किया जाएगा और इनका ऐसे दिन आ जाएगा जब यह सरक पर बैट करके धरना प्रदशन करती रहेंगी धरना प्रदशन भी कर रही है लेकिन पढ़ाय जो है इन लोगों का पढ़ाय करने आए थी लेकिन सरक पर बैट करके प्रदशन कर रहें सोच लिजे कि यह तस्वीर अगर इनके गार्जियन देखेंगे तब उनको कैसा लगेगा क्योंकि उन्होंने अपने बेटी को पढ़ाने के लिए ना जाने कितने जतन कियो होंगे और ना जाने क्या कु इसने जाने करने के लिए पर उसकते हैं नड़के चार्ज हो चुका है इतना चोट खाह चुके रात बर फूर्पमाई को जब लाटी चार्ज हुआ थी इतना चोट लगा था फिर भी में जबरदसी ठूस-ठूस के रखा गया है और सब को पीरबोर थाना के बाहर रखा गया है और कोई भी फरस्टेड नहीं, कोई ट्रीटमेंट नहीं हम खुद स्टूडेंट ने ट्रीटमेंट किया है सारे स्टूडेंट का इतना कंडिशन खराब है हमारा लोगों की बातों को सुनकर के बस सही लगता है कि किधर जा रहा है बिहार क्योंकि लोग अपनी आवास के लिए, अपनी हक के लिए मांग कर रहे हैं हाला कि सरकार के तरफ से ये कहना है आसकर के स्वास्मंत्री का ये कहना है कि माकान के लिए जो है जगह आप लोगों को फुद देख लिए अगर जगह मिल जाता है तब आप लोगों को वहीं शिफ्ट कर लिए रहेगा जगह भी आप लोगों ने देख लिए एक जगह तो हम लोग देख भी चुके हैं कि आदर्श भवन भिकना पहारी में 200 स्टूड स्वास्त मंत्री से मुलाकात हुई है लेकिन वह अभी कुछ भी वह कहते हैं कि मैं कोई टिपनी नहीं दे सकता हूं सर उमीद तो लगा के यही बैठें कि शायद सरकार जो अभी तक कुमकर्ण की नीद में सोई है बेटियां एक महिने से पुकार लगा रही है अभी तो सुशाशन बाबु को जाग जाना चाहिए जो इतना नारा लगाती है ना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ महिला शशक रही है आपको दुसरी जाएगा बेजा जा रहा है वो मामला अलग है मामला तो अपकी उड़े पढ़ाई नहीं इस तॉड़ेंगे अधर सुडेंट से हमारा ट्रेनिंग होगा हमारा जो स्टाडीज होगा वह बहुत अच्छा होगा बट अभी क्या मिल रहा है हम लोग को सबकी स्थिती खराब है लिए सब तक हमारी मांग पूरी नहीं होती कोई औप्शन नहीं अगर राजा पागर जा के भी अगर कुछ भी गलत होता है तो भी ऐसे ही मनना होगा हमलों लोगों तो पर नहीं जाना है पेरेंट्स ने भी बोल दिया है छोड़ देना जीनेम नही इतने नारे लगाती है शायद वो कभी जाग जाए होश शायद वो होश में आज और बेटियों का दर्द देख ले तब उनकी आखे खुल जाए शायद वो आज एक बार देखने के लिए तो यह वो छात्रे हैं जो अपने मांगों पर रडिंग है और साफ तोर पर कहना है क क्योंकि वहाँ इन लोगों सिक्योर्टी का इशू है और वहाँ आने जाने का भी मस्ता इन लोग बता रहे हैं लेकिन सरकार की तरफ से अभी तक कोई भी संग्यान नहीं लिया गया है और भूख हरताल पड़ है ये लोग छात रहे हैं भूख हरताल पड़ है अपने घर से ये घरबार छोड़कर के माज इसलिए आई हैं कि यहाँ पढ़ाई कर सके लेकिन परिस्तिती ऐसी आ गई है कि अब इस सरक्त पर बैट करके भूख हरताल कर रही है हम उम्मेद करते हैं कि सरकार इनकी आवाज को इनकी मांग को जरूर सुने ताके बिहार का भविश जो है सवर सके